तो बीएसपी की और आज़ाद समाज पार्टी की आप बराबर तुलना नहीं कर सकते। बीएसपी बहुत पीछे चली गई अब। बीएसपी वो डूबता जहाज है जिसपे कोई सफर करना नहीं चाहता, बन चुकी है, नोट कमाने का ऑफिस बन चुकी है बीएसपी, उसके अलावा कुछ नहीं रही है अब।
वो मानवर काशीराम साहब का मिशन मूवमेंट और विचारों से भटक गई है, तब जाके हम लोगों को ये नया पेड़ लगाना पड़ रहा है जिसके लिए
अब आके वो बोलते हैं कि हम शूद्र की कैटेगरी में आते हैं। अब उनको एहसास हुआ है शूद्र के नाम पे कभी किसी ने समाज नहीं बांटा। शूद्र एक बहुत बड़ा तबका है, मात्र दो परसेंट लोगों का हिंदू राष्ट्र है जो हमारे ऊपर राज कर रहे हैं। राष्ट्रपति तो अब मिली है ना, एक उनकी पहली स्पीच नहीं झीली Bjp वालों पे।
भीम आर्मी लगातार पार्टी को पार्टी जो है मजबूत करने की दिशा में है, दूसरी तरफ बीएसपी भी खुद को मजबूत कर रही है। तो लगता है कि जो वोटर है, जो वोट तो उतने ही हैं, हमारे संख्या तो उतनी है, तो ये मजबूती आ पाएगी ग्राउंड पे?
नहीं, मजबूती आ रही है, लगातार आ रही है मजबूती। भाई बीएसपी को आप बीएसपी को आप बीएसपी को आप आज़ाद समाज पार्टी के बराबर नहीं रख सकते अब, क्योंकि बीएसपी वो एक डूबता हुआ जहाज है जिस पे कोई सवार होना नहीं चाहता।
नहीं तो दोनों डिवाइड हो गए ना,
एक टाइम था जब बहन जी से टिकट लेने के लिए दो दो तीन तीन करोड़ रुपए लेके लाइन लगी रहती थी, ठीक है, और आज बीएसपी के पास एक बंदा टिकट लेने के लिए खड़ा नहीं होता है। आज़ाद समाज पार्टी के ये वो भीड़ नहीं है जो पैसे देके बुलाई गई है, ये सब अपने पैसे लगा के भीड़ आए हैं, मेहनत मजदूरी वाले लोग हैं। तो बीएसपी के और आज़ाद समाज पार्टी के आप बराबर तुलना नहीं कर सकते। बीएसपी बहुत पीछे चली गई अब। बीएसपी वो डूबता जहाज है जिसपे कोई सफर करना नहीं चाहता।
लेकिन क्रेज तो है लोगों के बीच में आज भी बीएसपी।
नहीं, क्रेज उन लोगों में है जो लोग एजिड हो चुके हैं, जिन लोगों ने बीएसपी से नोट कमाया है, जिन लोगों ने बीएसपी के द्वारा कहीं से ना कहीं से नोट कमा लिया है, उन लोगों में क्रेज है। बाकी जो युवा जन है, जो हकीकत जान रहा, हकीकत पहचान रहा है, वो आज़ाद समाज पार्टी के साथ में लगा हुआ है बिना किसी लोभ लालच के।
लेकिन लोग तो ये भी कहते हैं ना बीएसपी पार्टी नहीं है, मिशन है। क्या
नहीं, बीएसपी मिशन था जब तक मान्यवर श्री काशीराम जी जिंदा थे, जब तक उन्होंने बीएसपी की कमान अपने हाथ में लेकर रखी हुई थी, तब तक बीएसपी एक मिशन था। उसके बाद में बीएसपी सिर्फ एक सिर्फ दलालों की पार्टी रह गई है, नोट कमाने का एक जरिया बन चुकी है, नोट कमाने का ऑफिस बन चुकी है बीएसपी, उसके अलावा कुछ नहीं रही है अब।
जी क्या कहना चाहेंगे आप इस?
बीएसपी जब तक मजबूत थी, जब तक मानवर काशीराम साहब के विचारों पर चल रही थी, वो मानवर काशीराम साहब का मिशन मूवमेंट और विचारों से भटक गई है, तब जाके हम लोगों को ये नया पेड़ लगाना पड़ रहा है जिसके लिए खाद पानी देने की आवश्यकता है। और हमें एक ऐसा प्रकृति ने एक ऐसा हीरो, ऐसा योद्धा बहुजन समाज के लिए दिया है, एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद, जो हमारे लिए और इस देश में दलितों, मुस्लिम, अल्पसंख्यक, कमजोर वर्ग के लिए लगातार संघर्ष कर रहा है। और हम लोग जल्द ही आज़ाद समाज party, BSP Bahujan Samaj party खत्म हो गई है इस देश से, और निश्चित ही आगे जो है आज़ाद समाज पार्टी के लिए सारे बहुजन समाज के लोग वोट करेंगे और उनको ताकत देंगे और प्रदेश से लेकर केंद्र में तक हमारी सरकार बनेगी।
आप बहुजन समाज आप बहुजन समाज की बात कर रहे हैं, लेकिन उसी बहुजन समाज में एक तबका अखिलेश यादव का है, एक तबका आर एल डी का है, बीएसपी का है, चंद्रशेखर, तो इकट्ठा होगा तभी तो फाइट करेगा ना।
हम बहुजन समाज में जो समाजवादी पार्टी भाई माननीय अखिलेश यादव जी से हमारा भाई का जो है संबंध है और हम लोग जो है ताकि एक होकर मनुवादी व्यवस्था से लड़ेंगे, जिसमें बीएसपी कहीं भी शामिल नहीं होती है।
जी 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 क्या कहेंगे?
अभी सर ने बोला कि अखिलेश यादव भी उसी बहुजन समाज में से आते हैं। आज से एक साल पहले तक अखिलेश यादव अपने आप को यदुवंशी बोलते थे, अब जाके वो अपने आप को शूद्र बोलने लगे हैं।
हम्म
आपने अगर न्यूज़ में देखा हो तो उससे पहले अखिलेश यादव जी भी अपने आप को यदुवंशी बोलते थे, उससे पहले नहीं बोला था कि मैं शूद्र हूँ। अब आके वो बोलते हैं कि हम शूद्र की कैटेगरी में आते हैं, अब उनको एहसास हुआ है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं ये भी एक आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं वो गठबंधन की ओर जुड़ने को तत्पर हैं और आप निश्चित बेचिंता रहें इस चीज़ से, गठबंधन बनेगा और जरूर बनेगा, हमारी पार्टी सत्ता में जरूर आएगी।
हम्म जी।
शूद्र शूद्र कर रहे हैं तो समाज बांटने वाली बात हो गई ना फिर।
नहीं नहीं, समाज कब बांटा आप बताइए? समाज किन लोगों ने बांटा? समाज बांटा Bjp ने। समाज हमेशा Bjp हिंदू मुस्लिम के नाम पे समाज को बांटती आई है, शूद्र के नाम पे कभी किसी ने समाज नहीं बांटा। शूद्र एक बहुत बड़ा तबका है। हिंदू राष्ट्र है मात्र दो परसेंट लोगों का हिंदू राष्ट्र है जो हमारे ऊपर राज कर रहे हैं, और बाकी तमाम जो अट्ठानवे परसेंट लोग आते हैं उनमें से कम से सत्तर परसेंट लोग आप शूद्र को लेकर चलते नहीं चलते।
हिंदू राष्ट्र बनता है तो किधर जाएंगे आप लोग?
नहीं, हिंदू राष्ट्र बनता है तो खास तौर से पहली बात तो हम ये कोशिश करेंगे हिंदू राष्ट्र ना बने। अगर हिंदू राष्ट्र बन गया, हिंदू राष्ट्र बन गया तो मनुस्मृति लागू होगी, देश गुलामी की तरफ जाएगा और जा रहा है।
भारतीय संविधान में ऐसा कोई प्रावधान ही नहीं हिंदू राष्ट्र का। देश भारत है।
आपने देखा हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, सारी Bjp हिल गई, पर दो टूक कोई बात हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के ऊपर करना नहीं चाहता। यहाँ तक कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री भी इस बात से दूर भाग रहे हैं।
अच्छा, Bjp सबको इतना सम्मान दे रही है, दलित उप राष्ट्रपति दिया, आदिवासी राष्ट्रपति दिया, और क्या चाहिए? ओ बी सी से उपराष्ट्रपति दिया।
पहले रामनाथ कोविंद रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपति थे, पर वो जैसे पहले प्रधानमंत्री हमारे रहे हैं ना मनमोहन सिंह, मनमोहन सिंह तो कई लाख गुना अच्छे थे, उनको भी रोबोट बोला गया था। हमने रामनाथ कोविंद जी को रोबोट बोला गया। राष्ट्रपति तो अब मिली है ना द्रौपदी मुर्मू, एक उनकी पहली स्पीच नहीं झीली Bjp वालों पे। बाकी आप देखिए चीफ जस्टिस चेंज हो गया, चंद्रचूड़ नहीं झील पा रहे हैं, और क्या झीलेगा Bjp को। तो हिंदू राष्ट्र बनने का तो ख्वाब अब Bjp छोड़ दे कि भारत एक हिंदू राष्ट्र बनेगा। भारत हम लोग मूल निवासियों का था और रहेगा हमेशा।
आप कह कह रहे हैं कि हम मुकाबला करेंगे दो हज़ार चौबीस में, लेकिन जमानत जब्त हो गई दो हज़ार बाईस के चुनाव में भीम आर्मी।
नहीं देखिए, कोई भी चीज़ है, आप अगर कोई आज एक पेड़ लगा रहे हैं तुरंत फल नहीं देगा, टाइम लगता है। मान्यवर श्री काशीराम जी को साइकिल पे घूमना पड़ा था उनको समाज को जगाने के लिए। वही काम आज भाई चंद्रशेखर आजाद कर रहे हैं, थोड़ा वक्त तो लगेगा, लेकिन चौबीस में निश्चित ही उस चीज़ का रिजल्ट आप लोगों को मिलेगा, आप लोग देखेंगे। वापस इंटरव्यू लेना आना जब मैं आपको बताऊंगा कि क्या रिजल्ट आया है।